गुद्रत का भी कहर है और बयानक मनजर है जी हाँ ये है सियाचिन हिमाले के कारा कुरम के पहाडों में मौझूद है दुनिया की सबसे उची रन भूमी यहाँ पर परिस्थिती इतनी कटिन है कि तापमान हमेशा माइनस में रहता है में जुन की गर्मियों में भी यहाँ पारा माइनस पांच से माइनस दस तक रहता है और सरदियों में पारा माइनस पचास डिगरी तक चला जाता है यहाँ पर हवा बहुत पटली है और परियाप्त ऑक्सिजन भी नहीं है युद्ध का खत्रा 24 गंटे मंडराया रहता है और सामना सिर्फ दुस्मन से नहीं बलकि कुद्रत से भी करना होता है और ऐसे बेहत मुश्किर हालात में भारतिये जवान 24 गंटे एक ग्लेसियर की और अपने देश की रखवाली करते हैं इस जगह पे ना पेड़ पोते हैं ना जानवर है और ना ही कोई पक्सी यहां पे चारों और सिर्फ बर्फ ही बर्फ है इतनी बर्फ के जरासी भी लापरवाही हाईपो थर्मिया को नौबत दे सकती है सियाचिन ग्लेसियर समंधर तर से लगबग 20,000 फीट की उचाईपर है और इस कठीन परिस्तिती में हमारे सैनिकों को एक के बाद एक टुकडियों में बाट कर चार-चार महिनों तक बेजा जाता है लेकिन यकीन मानिए वहाँ पर चार महिने तो क्या चार दिन भी काटना हम आम इंसानों के लिए मौत को दावत देना है इतनी उचाईपर जहां हमारे सैनिक देश की हिफाज़त करते है वहाँ तक उनको हत्यार, खाना, उनकी जीवन की जरूरी चीज़े और सारा का सारा सामान, नीचे के बेस कैम से हेलिकॉप्टरों में पहुचाया जाता है हर सुबह 8 बज़े से 11 बज़े के बीज, एक के बाद एक हेलिकॉप्टरों की परेड लगती है लेकिन हमारे जाबाज पाइलेट कम सीपाही उन हेलिकॉप्टर को 19 से 20 हजाद फिट की उचाई पर बेहत पतली हवा होने के पावजुद भी उडाते हैं और जरूरी सामन उन हेलिकॉप्टरों से थ्ख्रो किया जाता है क्यूटि वहाँ पर लेंड करने की कोई जगा ही नहीं है यहाँ तक आप अगर चौके नहीं है तो आगे सुनिए जब इन हेलिकॉप्टरों से सामन फैका जाता है तो इनमें खाने की चीजे भी होती है जिसमें जो आलू होते है वो हैलिकोप्टर से फैकने के बाद नीचे गिरते वक्त एक सबजी के रूप में से एक पत्थर या स्टॉन के रूप में परिवर्टित हो जाते है उसे अगर आप हाथ में पकड़ोगे तो लगेगा कि आलू जैसा एक आरस का टुकड़ा पकड़ा है ग्लेसेर के उपर बसे हमारे जवान कहते है कि इस आलू को पका कर खाने लायक बनाने में कूकर में कम से कम 19-20 सीटिया बजानी परती है तब जाके वो आलू खाने लायक बनता है आप इस बात से ही वहाँ की परिस्तिति का अंदाजा लगा सकते है हमारे जवानों को वहाँ पर सबसे बड़ा खत्रा हीम्स खलंका भी रहता है और आज तक उसमें सैकडो जवानों की जान भी गई है लेकिन कुछ जान ऐसे भी है जो वहाँ के खत्रों का सामना करके भी जिन्दगी से लड़ रहे है एक 24 साल की उमर के मेजर जब इस गलेसेर पे अपने ड्यूटी बजा रहे थे तब वहाँ पर बर्थ का भयंकर तुफान आया था सबसे पहले हेलिकोप्टर उस जवान को लेने के लिए रवाना हुआ उनको तुरंत नीचे लाया गया और दिल्ली के हॉस्पिटल में दाखिल किया गया लेकिन देर इतनी हो गई थी कि उनका एक हाथ और एक पाव काटना पड़ा लेकिन बिल्को हिला देने वाली बात समझे दोस्तों जब वो स्वस्थ हुए तो उनके जस्बे में एक परसन की भी कमी नहीं आई और ना ही उन्होंने फौज को छोड़ा और ना ही हमारी फौज ने उन्हें छोड़ा आज वो मेजर पुने के आर्मी केंप में नए फौजियों को ट्रेनिंग दे रहे है दोस्तों ये होती है देश पक्ती और देश की सेवा हम यहाँ आराम से अपना जीवन जीते हैं लेकिन आज हम सब की सांसे उनके कारण चलती है वो चाहें सिया चिन में हो, राजस्तान के रन में हो या सुंदरवन के जंगलों में हो या देश के कोई और अंदरुनी हिस्से में हो लेकिन आज उन्ही के साहस के कारण हम सिंदा है उन देश के वीरों को हमारा सत सत प्रणाम अगर आप लोगों को भी कभी समय मिले तो किसी दिन या किसी त्योहार पर हमारे आर्मी ओफिसर्स को मिलने जरूर जाए आज के लिए इतना ही और अगर आप दे नौलेज़ पे नए है तो हमें सब्सक्राइब जरूर करें आपकी और जवानों की शुक्कामनाओं के साथ फिर मुलाकात होगी वंदे मातरम जय हिंद